Hi guys, welcome to this video. मेरा नाम है मोनिका और आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करेंगे अब तक की आ रही सबसे बड़ी खबर से, जो कि है pubg ban से रिलेटेड। PUBG वैसे बहुत ही फेमस है, बहुत ही क्रेजी है लोग इस गेम के लिए, लेकिन साथ ही साथ इसके बैन की भी बहुत सी बातें यहाँ पे चल रही है। और जहां बात आई है PUBG के बैन की, तो चाइना एक ऐसी कंट्री का नाम सामने आया है जिसने PUBG को पूरी तरीके से अपनी कंट्री में बैन कर दिया है कुछ मोनेटाइजेशन के इशू की वजह से। यानी कि अब चाइना में जो लोग PUBG को बहुत ही ज्यादा पसंद करते थे वो वहां पे नहीं खेल पाएंगे और उसकी जगह एक और नया गेम लॉन्च किया गया है जिसका की नाम है Game For Peace. टेंसेंट का ऐसा कहना है कि ये PUBG से बिल्कुल ही अलग है, वो तो बिल्कुल वायलेंट गेम है और इसमें यहाँ पे हम बात करते हैं पीस की। ये जो गेम है यहाँ पे लॉन्च किया गया है चाइनीज एयरफोर्स को ट्रिब्यूट देने के लिए, बट एक्चुअली ये जो गेम है उसको जब यहाँ पे मैंने इसका इमेज देखा तो बिल्कुल ये क्लोन लग रहा है PUBG का। जो इसके स्टेजेस है वो सभी यहाँ पे आपको PUBG के जैसे ही लगेंगे। और एक और सबूत ये है इसकी क्लोनिंग का कि जो लोग इस गेम को खेल रहे हैं उन्होंने भी यहाँ पे रिपोर्ट किया है कि जैसा फील हमें PUBG खेलने में आ रहा था वैसा ही फील हमें Game For Peace में भी आ रहा है। और यहाँ तक कि जो स्टेज उन लोगों ने PUBG गेम में छोड़ी थी उसी स्टेज से वो इस गेम में भी कंटिन्यू कर पा रहे हैं। तो ऐसा कैसे हो पा रहा है? अगर डिफरेंट गेम है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। खैर ये तो चाइना वालों की बातें हैं। बात है अगर यहाँ पे इंडिया की, तो इंडिया में भी PUBG ban की बहुत सी बातें चल रही है और सामने आया है एक सर्वे जिसमें यहाँ पे लोगों से पूछा गया कि क्या आप लोग चाहते हैं कि इंडिया में भी PUBG को कंप्लीटली बैन कर दिया जाए। तो 100 में से 40% यानी कि 40% लोगों ने ऐसा बोला है कि हाँ PUBG को यहाँ पे कंप्लीटली बैन कर देना चाहिए। अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आप लोग मुझे बताइए आपको क्या लगता है कि क्या इंडिया में भी PUBG को कंप्लीटली बैन कर देना चाहिए? यस और नो में आप अपना आंसर कर सकते हैं। यहाँ पोल में भी मैंने दिया है, वहां पे भी आप अपना आंसर कर सकते हैं। आपको क्या लगता है PUBG के बिना आपकी जिंदगी होगी कैसी? प्लीज कुछ इंटरेस्टिंग कमेंट शेयर करिए मेरे साथ नीचे कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ अगर आपने ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो नीचे दिख रहे लाल बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, जुड़ जाइए हमारे साथ। साथ ही में एक नोटिफिकेशन बेल का आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। उसी के जिस पास में एक छोटा सा लाइक का बटन है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और कीप वॉचिंग क्योंकि वीडियो अभी बाकी है मेरे दोस्त। नेक्स्ट बड़ी खबर की तरफ चलते हैं जो कि आ रही है Realme से रिलेटेड। बहुत टाइम से हम बात कर रहे हैं Realme X, Realme X का youth edition, Realme X, Realme X का यूथ एडिशन। फाइनली वापस से लिस्टिंग हुआ है ये टेना की वेबसाइट पे और अब मुझे ऐसा लगता है कि आखिरी बार लिस्टिंग है, अब फाइनली ये हमें लॉन्च देखने को मिल ही जाएगा। वैसे तो काफी टाइम से हम इसके लीक्स की बात कर रहे हैं, लेकिन जो बेचारे बच गए थे स्पेसिफिकेशन वो भी अब यहाँ पे सामने आ गए हैं। सबसे पहले तो मुझे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि Realme X Youth Edition क्या है, कुछ अलग है या फिर पुराना वाला ही है। एक्चुअली मैंने आपको मेरे प्रीवियस वीडियोस में भी बताया है कि जो ये Realme X का यूथ एडिशन है ये और कोई नहीं बल्कि Realme 3 Pro ही है।
जो इंडिया में लॉन्च हुआ है Realme 3 Pro के नाम से, वो चाइना में लॉन्च हो रहा है X के यूथ एडिशन के नाम से। अगर आप इसके स्पेसिफिकेशन वगैरह देखेंगे सब कुछ सिमिलर है, सिर्फ नाम चेंज है जो कि ऑलमोस्ट होता ही है। चाइना में कुछ और और इंडिया में कुछ और। बात है अगर Realme X के स्पेसिफिकेशन की, फर्स्ट लुक, बॉक्स का लुक सब कुछ सामने आ गया है, उससे यहाँ पे स्पेसिफिकेशन कंफर्मेशन भी आ गया है। 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस का अमोलेड स्क्रीन आपको इसमें देखने को मिलेगा, नॉचलेस बेजललेस पॉपअप कैमरा देखने को मिलेगा सेल्फी में, जो कि होने वाला है 16 मेगापिक्सल का। बैक साइड पे आपको dual camera देखने को मिलेगा 48 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल के साथ, और ये जो 48 मेगापिक्सल है वो आएगा सोनी के IMX586 sensor के साथ। फोन में आपको definitely in display fingerprint scanner का टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगा ही। स्नैपड्रैगन के 730 चिपसेट के साथ आने वाला है, जो कि 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर यहाँ पे है। बैटरी की बात करें तो 3680 एमएच की बैटरी यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन अभी तक इसके कोई fast charging सपोर्ट का कंफर्मेशन सामने नहीं आ पाया है। और एक बात और है कि Realme X में हो सकता है आपको माइक्रो SD card का स्लॉट देखने को ना मिले। तो ये है पूरा Realme X का पैकेज। बस एक चीज जो यहाँ पे रह गई है वो है इसका प्राइस पॉइंट। मेरे हिसाब से ये 17 से अठारह हजार के प्राइस पॉइंट पे आना चाहिए। आपको क्या लगता है शेयर करें जरूर से नीचे कमेंट्स बॉक्स में। और हाँ, साथ ही साथ Realme X China launch के बाद इंडिया में भी बहुत ही जल्दी आने वाला है। क्या आप लोग भी मेरी तरह एक्साइटेड है Realme X के लिए? जरूर से बताइएगा मुझे नीचे कमेंट्स। नेक्स्ट न्यूज यहाँ पे निकल के आ रही है Xiaomi और Redmi की तरफ से। Xiaomi और Redmi की तरफ से वैसे काफी टाइम से बहुत सारी लीक्स निकल के आ रही हैं, क्योंकि यहाँ पे Redmi का फ्लैगशिप फोन चर्चा में है, Xiaomi का Mi A3, Mi A3 Lite चर्चा में है, और फाइनली एक और लीक यहाँ पे सामने आया है जिसने यहाँ पे कंफर्मेशन दिया है Xiaomi के नेक्स्ट फोन में triple camera होने वाला है। एक्चुअली एक पिक्चर यहाँ पे लीक हुई है, ट्वीट्स आ रहे हैं, फीचर्स यहाँ पे बताए जा रहे हैं कि जो Xiaomi का नेक्स्ट फोन है उसमें आपको triple camera सेटअप देखने को मिलेगा। अभी तक एक्चुअली कंफर्मेशन नहीं था कि Mi A3 में हमें triple camera मिलेगा या फिर dual camera, तो अब कंफर्म हो गया है कि Mi A3 में हमें triple camera देखने को ही मिलेगा। स्नैपड्रैगन की 7 सीरीज के साथ आने वाला है, ये भी यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। और जो एक बड़ी बात यह है कि जो Mi A3 Lite है वो भी आपको स्नैपड्रैगन की 7 सीरीज के साथ ही देखने को मिलेगा। हो सकता है वो स्नैपड्रैगन का 710 का चिपसेट हो, यानी कि 730 और 710 ये दोनों चिपसेट आपको देखने को मिलेंगे Mi A3 और Mi A3 Lite में, और बहुत ही जल्दी लॉन्च भी होने वाले हैं ये दोनों ही फोन। नेक्स्ट यहाँ पे न्यूज आ रही है Redmi की तरफ से। जो Redmi के फ्लैगशिप smartphone की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं उसका एक और नया teaser आ गया है, उसके इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और बहुत ही बड़ी बैटरी लाइफ से रिलेटेड एक पिक्चर यहाँ पे ट्वीट किया गया है जिसमें कि यहाँ पे स्क्रीन दिख रहा है, स्क्रीन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर साफ साफ दिख रहा है, जिसमें से लिखा हुआ है कि भाई एंड मतलब डे के एंड में यहाँ पे पोस्ट किया है, फिर भी इसमें इतनी अच्छी बैटरी है।
मतलब कि बहुत ही अच्छी बैटरी के साथ आपको ये फोन देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट न्यूज आ रही है वापस से रेडमी की तरफ से कि रेडमी के लैपटॉप्स भी अब हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। वैसे Xiaomi के लैपटॉप्स हम देख चुके हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि रेडमी के भी लैपटॉप्स हमें देखने को मिल जाए, बस कम प्राइस में आए, अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ आए तो रेडमी के लैपटॉप का भी इंतजार यहाँ पे बहुत ही लोग करेंगे। नेक्स्ट न्यूज निकल के आ रही है गूगल की पिक्सल सीरीज की तरफ से। पिक्सल 3a और 3a XL दोनों ही इंडिया में लॉन्च हो चुके हैं, 15 मई से अवेलेबल भी हो जाएंगे। और जो ऐसा ट्वीट किया जा रहा था कि गूगल पिक्सल के दोनों फोन आएंगे यहाँ पे मिड रेंज के प्राइस पॉइंट पे, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। जो 3a है वो आया है यहाँ पे 39,999, यानी कि करीबन 40,000 के आसपास। और नेक्स्ट जो पिक्सल 3a XL है वो आया है 44,999, यानी कि करीबन 45,000 रुपए के आसपास। ये कौन सा मिड रेंज प्राइस है यार गूगल पिक्सल का? हमारे लिए तो मिड रेंज प्राइस सेगमेंट होता है 15,000, 18,000, ज्यादा से ज्यादा 25,000, लेकिन ये 45,000 वाला कौन सा मिड रेंज प्राइस है? हो सकता है क्योंकि पिक्सल के फोन आते हैं करीबन 70,000 के आसपास, 70 से 80,000, उनके लिए तो ये 45,000 मिड रेंज ही होगा। एक्चुअली बहुत सारे लोग एक्साइटेड थे, पर मेरे हिसाब से प्राइस इतना ज्यादा होने की वजह से वो एक्साइटमेंट यहाँ पे खत्म हो गया होगा। बात है अगर दोनों की स्पेसिफिकेशन की, ऑलमोस्ट स्पेसिफिकेशन यहाँ पे सेम ही है। बात है अगर कैमरा की तो दोनों में ही आपको सिंगल कैमरा देखने को मिल रहा है 12.2 मेगापिक्सल का, वहीं सेल्फी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का। बात है अगर यहाँ पे स्क्रीन की तो जो 3 है उसमें आपको 5.6 इंच का स्क्रीन देखने को मिल रहा है और 3a XL में आपको 6 इंच का स्क्रीन देखने को मिल रहा है। बात है बैटरी की तो 3a में आपको 3000 mAh की बैटरी देखने को मिल रही है और 3a XL में 3700 mAh की बैटरी आपको देखने को मिल रही है। नेक्स्ट न्यूज निकल के आ रही है यहाँ पे सैमसंग की तरफ से। ये जो 2019 का फर्स्ट क्वार्टर आया है इसमें सैमसंग बन गया है नंबर 1 अपने प्रीमियम स्मार्टफोन्स की सीरीज में। पहले इसमें नंबर 1 था वन प्लस और अब वन प्लस जो है वो सेकंड नंबर पे चला गया है। और सैमसंग के जो गैलेक्सी के S10 और S10 plus जो प्रीमियम स्मार्टफोन आए थे, लगता है उनकी बहुत ही अच्छी बिक्री हुई है और उसी वजह से यहाँ पे सैमसंग आ गया है नंबर 1 पोजीशन पे। वैसे रुक जाओ अभी, सेकंड क्वार्टर आ रहा है और वन प्लस सेवन और वन प्लस सेवन प्रो भी आ रहे हैं। आपको क्या लगता है कि इन दोनों फोन में यहाँ पे इतनी कैपेबिलिटी रहेगी कि वापस से सैमसंग को कर देंगे वो नंबर 2 पे और वन प्लस आ जाएगा नंबर 1 पे? जो भी आपकी राय हो जरूर से शेयर करें नीचे कमेंट्स बॉक्स में। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो वो आ रही है ऑनर की तरफ से। ऑनर के जो P20 series के करीबन 6 से 8 जो स्मार्टफोन है वो लॉन्च होने वाले हैं 21 मई को लंदन में। और उसके बाद में ऐसा सुनने में आ रहा है कि ग्लोबली लॉन्च भी बहुत ही जल्दी हो सकता है। उनमें से दो स्मार्टफोन के कैमरा लीक्स यहाँ पे सामने आए हैं, जिनका की नाम है ऑनर P20 और ऑनर P20 Pro। अभी तक ऐसा सुन रहे थे कि भाई ट्रिपल कैमरा हो सकता है, पॉपअप हो सकता है, लेकिन अब यहाँ पे जो लीक सामने आई है उससे पता चला है कि इन दोनों ही फोन में चार कैमराज आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें मेन कैमरा रहेगा 48 मेगापिक्सल का, नेक्स्ट रहेगा 16 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का, यानी कि इसमें wide angle, telephoto, macro lens, इस तरीके के अलग अलग लेंस के कैमराज आपको देखने को मिलेंगे। यानी कि ऑनर P20 और P20 Pro धमाल करने वाले हैं यहाँ पे कैमरा के मामले। नेक्स्ट न्यूज निकल के आ रही है 5G से रिलेटेड कि भाई बहुत टाइम से हम सुन रहे हैं, 2019 भी आ गया, कब आने वाला है 5G India में? तो यही न्यूज निकल के आ रही है कि जून से हो सकता है 5G के यहाँ पर ट्रायल स्टार्ट हो जाएंगे और उसके बाद से जो 5G spectrum रहेगा उसका ऑक्शन रहेगा, बिडिंग रहेगी। तो अब देखते हैं ट्रायल्स के बाद कब तक फाइनली 5G India में लॉन्च होता है और लॉन्च होने के बाद भी कब उसका एक्चुअल यूज स्टार्ट होता है। नेक्स्ट न्यूज निकल के आ रही है आसूस की तरफ से। आसूस ज़ेनफोन 6 जो है उसका लॉन्च लाइनअप है अभी 16 मई को स्पेन में और बहुत ही जल्दी ऐसा सुनने में आ रहा है कि आसूस ज़ेनफोन 6Z को हम इंडिया में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे लीक्स तो सुनाई दे रही है। अब एक और लाइव पिक्चर यहाँ पे जो है लीक हुई है और उससे ही पता चला है कि इस फोन में आपको 3.5 mm हेडफोन जैक तो जरूर से देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे एक स्मार्ट की भी दिखाई दे रही है जो कि गूगल असिस्टेंट का यहाँ पे डेडिकेटेड बटन दिखाई दे रहा है। बाकी सारे फीचर्स आपको फ्लैगशिप लेवल के देखने को मिल जाएंगे। स्नैपड्रैगन का 855 का चिपसेट है, ट्रिपल कैमरा है, नॉचलेस डिजाइन है, बेजललेस डिजाइन यहाँ पे है। बस वेट है तो प्राइस पॉइंट का। तो गाइज मेरी तरफ से आज के इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज मेरे साथ जरूर से शेयर करें नीचे कमेंट्स बॉक्स में। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें mktechnical को। हम मिलेंगे इस तरह किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, bye bye and thanks for watching.